सो वेलकम गाइज आपको पता है ipl 2025 में मेगा ऑक्शंस की डेट रिलीज हो चुकी है। अब इन मेगा ऑक्शन में टॉप फाइव इंडिया के कौन से प्लेयर्स रहेंगे जिनकी जिन पे ज़्यादा बेट्स लगती है वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। एंड मेगा ऑक्शन से रिलेटेड बहुत सारे हमारे चैनल पे वीडियोस आएगी, तो चैनल को बैक टू बैक वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब आगे बढ़ते हैं टॉपिक पे, जो कि mega auction 2025 top five India big players की हम बात करने वाले हैं, जिसमें बता दूं टोटल पंद्रह रजिस्टर्ड प्लेयर हैं। अब टॉप फाइव प्लेयर्स की उसमें देख लो कितने प्लेयर्स जो है टू करोड़ से ऊपर रखे गए हैं, कितने प्लेयर जो मिनिमम बिड्स है वो कितनी है। तो देखो जो I N R two crore में Rishabh Pant, K L Rahul, Shreyas Iyer, Mohammed Shami, Ashwin, Chahal, Mitchell Starc, Jofra Archer, Khaleel Ahmed, Deepak Chahar, Venkatesh Iyer, Avesh Khan, Ishan Kishan, Mukesh Kumar, Bhuvneshwar Kumar और Prasidh Krishna, T Natarajan, Devdutt Padikkal, Krunal Pandya, Harshal Patel, Arshdeep Singh, Washington Sundar, Shardul Thakur, Mohammed Shami and Umesh Yadav, Nathan Lyon. ये प्लेयर हैं जिनकी minimum bid I N R two crore rupees है। वहीं पे बात करें डेढ़ रुपये करोड़ में कौन से हमारे जो फेवरेट प्लेयर्स हैं, रचिंद्र रविंद्रा है 1.25 करोड़ में, जेम्स एंडरसन है एक करोड़ में कोई भी प्लेयर है नहीं, पिछहत्तर लाख में पृथ्वी शॉ, सरफराज खान और 30 लाख के अंदर सौरभ नेत्रवलकर और थॉमस ड्रेसा, ये कुछ प्लेयर्स हमारे रहने वाले हैं। और भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं जिनकी बिड्स लगनी है, लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे उनकी हमने आपको डिटेल्स बता दी। अब जो हमारी ऑक्शन की डेट है वो रहने वाली है नवंबर 24 से 25, दो दिन ये ऑक्शंस चलेंगे और ऑक्शंस की वीडियोस हमारे चैनल पे लाइव आपको हम बताते रहेंगे कि कौन से प्लेयर सही डिसीजन है, गलत डिसीजन है और सारी डिटेल्स। देखो जो मैच रहने, जो ऑक्शन होने वाला है वो ज़्यादा सऊदी अरबिया में रहने वाला है, जहाँ पे पंद्रह सौ चौहत्तर प्लेयर ने रजिस्टर किया है। कैप्ड जो प्लेयर है तीन सौ उनतीस है, इंडियन प्लेयर अड़तालीस है। हाईएस्ट फ्रेंचाइजी पर्स जो कि है हाईएस्ट किसके पास सबसे ज़्यादा पैसा है तो वो है पंजाब किंग्स इलेवन, जिनके पास 110.5 करोड़ रुपीस है। वहीं पे बात करें कि बाकी की कंट्री में कितने प्लेयर्स ने रजिस्टर किया, अफगानिस्तान से उनतीस, ऑस्ट्रेलिया से छिहत्तर, बांग्लादेश से तेरह, कनाडा से चार, इंग्लैंड से बावन, आयरलैंड से नौ, इटली से एक, नीदरलैंड से बारह, न्यूजीलैंड से उनतालीस, स्कॉटलैंड से दो, साउथ अफ्रीका से इक्यानवे, श्रीलंका से उनतीस, यूएई से एक, यूएसए से दस, वेस्ट इंडीज से तैंतीस, जिम्बाब्वे से आठ, जिनमें से बहुत सारी छोटी कंट्रीज ने भी अपने प्लेयर्स रिलीज किए, उनके चांसेस वैसे बहुत ही कम रहते हैं कि यहाँ पे ये ऑक्शंस में इन पे बिड लग पाए। जो सबसे पहले हमारे प्लेयर है वो है ऋषभ पंत। ऋषभ पंत की डिमांड बहुत है। दिल्ली कैपिटल्स ने जब से उनको रिलीज किया है तब से देखो आरसीबी उनके ऊपर अपना ट्रस्ट दिखा रही है। वहीं सीएसके के पास, आरसीबी के पास बात करें तो दिनेश कार्तिक जैसे विकेट कीपर नहीं है, तो कहीं ना कहीं ऋषभ पंत के राहुल और ईशान किशन, ये तीन प्लेयर है जो कि विकेट कीपर है और बैट्समैन है। तो कहीं ना कहीं आरसीबी की टीम इन पे नजर जरूर रखेगी, लेकिन जो फेवरेट प्लेयर रहेंगे आरसीबी के वो रहने वाले हैं ऋषभ पंत। तो यहाँ पे जो इनको ऋषभ पंत को जो टीम ले सकती है, पंजाब किंग्स ले सकती है, आरसीबी ले सकती है। आरसीबी का लेने का एक और रीजन ये हो सकता है क्योंकि आरसीबी ऐसे प्लेयर्स को उठाती है जिनकी डिमांड पहले से ही बहुत ज्यादा हाई हो, क्योंकि वो अपनी एक ब्रांड वैल्यू क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो ब्रांड वैल्यू के ऋषभ पंत बढ़िया प्लेयर्स रहेंगे, तो कहीं ना कहीं आरसीबी ऋषभ पंत पे फोकस करेगी। वहीं पे बात करते हैं यहाँ पे श्रेयस अय्यर की, तो श्रेयस अय्यर का बेस प्राइस दो करोड़ है। रूमर जो फैला है कि दिल्ली कैपिटल से जब से ऋषभ पंत को हटाया है, कहीं ना कहीं श्रेयस अय्यर पहले भी दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल चुके हैं, तो अब उनको कैप्टन भी चाहिए। कैप्टन में श्रेयस अय्यर ने कोलकाता को विन करवाया है, ऋषभ पंत को यहाँ से रिलीज किया गया है, तो दिल्ली कैपिटल्स इनको लेने की कोशिश करेगी। इसके साथ साथ श्रेयस अय्यर पे जो फोकस हो सकता है वो मुझे लगता है कि पंजाब इलेवन और कुछ दो, दो तीन टीमों का भी हो सकता है, जैसे कि के के आर इन पे दोबारा बिड लगा सकती है। मेरे को लगता है कि ऋषभ पंत जो बिकने वाले हैं बीस सीआर से 23 सीआर के बीच बिक सकते हैं। वहीं पे श्रेयस अय्यर मेरे को 18 से 20 के आसपास बिकते हुए दिख सकते हैं। तो इनको कहीं ना कहीं कोलकाता की टीम भी कोशिश करेगी, वहीं पंजाब किंग्स की टीम कोशिश करेगी। आरसीबी की टीम इन पे ज़्यादा बिड नहीं लगाएगी, लेकिन मुझे लगता है पंजाब किंग्स और केकेआर की टीम, ये दो टीम इंपॉर्टेंट रहने वाली है जो कि श्रेयस अय्यर को ले सकती है। वहीं बात कर लेते हैं केएल राहुल की, तो केएल राहुल का भी बेस प्राइस दो करोड़ है एंड एक्सपीरियंस कैप्टनसी आपको पता है कि राहुल की फॉर्म उतनी ज़्यादा बेटर नहीं चल रही अकॉर्डिंग टू बाकी प्लेयर्स की तरह। कुछ सालों में हमने ये चीज़ नोटिस की है, लेकिन लोगों का कहना है कि आरसीबी ये विकेट कीपर है, अच्छे बैट्समैन है, विराट कोहली के फ्रेंड्स है, तो आरसीबी कहीं ना कहीं इनको देख सकती है। लेकिन ये चीज़ें मुझे थोड़ी सी अवॉइड करती है। मुझे नहीं लगता कि आरसीबी इन पे ज़्यादा फोकस करेगी। मैक्सिमम फोकस जो आरसीबी का होगा वो ऋषभ पंत जैसे प्लेयर पे होगा। लेकिन ठीक है, अगर ऋषभ पंत किसी रीजन की वजह से आरसीबी को नहीं मिलते तो सेकंड जो रीजन रहेगा वो केएल राहुल को लेने लेने का रहेगा। वहीं इसके साथ साथ केएल राहुल को कौन सी टीम ले सकती है और यहाँ पे केएल राहुल को दिल्ली कैपिटल्स की टीम देख सकते हैं। वहीं पे जो नेक्स्ट प्लेयर हमारे रहने वाले हैं ईशान किशन रहने वाले हैं, तो मुझे लगता है ईशान किशन पे जो बिड करेगी सबसे पहले मुंबई इंडियंस की टीम होगी। कहीं ना कहीं वो 2022 से इस टीम के लिए खेल रहे हो और उतना बेहतर परफॉर्म नहीं कर रहे, लेकिन एमआई को क्या चाहिए, एक ऐसा प्लेयर जो किसी भी मैच में अच्छी परफॉर्मेंस उनको देख सकता है। इसके साथ साथ दूसरी टीम है वो रहने वाली है दिल्ली कैपिटल्स की टीम, और किंग्स इलेवन पंजाब एक ऐसी टीम है जो किसी भी प्लेयर को यहाँ से उठा सकती है क्योंकि उनके पास सबसे ज्यादा बैलेंस है। उनकी अगर, उनकी अगर नीयत किसी भी प्लेयर पे पड़ गई तो वो प्लेयर वो उठा के लेके जा सकती है क्योंकि उनके पास अच्छा खासा पर्स है और वो ऋषभ पंत को भी ले, बड़े प्लेयर को भी लेके जा सकती है। श्रेयस अय्यर और यहाँ पे केएल राहुल के चांसेस हैं ईशान किशन को किंग्स इलेवन की पंजाब मुझे अवॉइड करती हुई नजर आ सकती है। वहीं पे बात करें तो लखनऊ सुपर जायंट्स की नजर भी ईशान किशन की टीम, ईशान किशन प्लेयर पे जा सकती है, क्योंकि ईशान किशन जो लखनऊ के फ्रेंचाइजी है उनका कहना है कि केएल राहुल मेनली फोकस करते हैं अपने बैटिंग करियर पे, वहीं ईशान किशन का तो परफॉर्मेंस रहता है टीम के लिए, ना कि खुद के करियर के लिए। तो ये चीज़ें हो सकती है, ये जा सकते हैं एलएसजी। तो ओवरऑल ये रिकॉर्ड था। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे, जो कि ना ही एक बैट्समैन है और ना ही एक विकेट कीपर है, जो रहने वाला है हमारा बॉलर जिसका नाम है चहल। चहल को देखो, ये चार टीमें मेनली फोकस करने वाली है। चहल को चहल को चहल को कौन नहीं जानता इंडिया में, चहल की स्पिन को कौन नहीं जानता, चहल के माइंड को कौन नहीं जानता, और चहल की बॉलिंग को। तो बॉलिंग बहुत अच्छा करते हैं आईपीएल में। आरसीबी की टीम की नज़र चहल पे रहेगी, वहीं पे रहेगी सीएसके की टीम की नज़र, केकेआर और राजस्थान रॉयल्स। ये चार टीमें हैं। राजस्थान रॉयल्स से पहले से ही है, तो राजस्थान रॉयल्स दोबारा भी बीट कर सकती है। तो ये चार टीमें हैं जो कि युजवेंद्र चहल पे अपने बेट्स प्लेस कर सकते हैं। सो आई होप गाइस ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा कि आरसीबी की क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है एंड कौन से बेस्ट प्लेयर है जो कि आरसीबी को लेना चाहिए। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। Thank you दिल।